A very special good evening everyone. So कैसे हैं आप लोग? I hope आप सभी अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और आप लोगों की पढ़ाई भी बहुत ही अच्छी चल रही होगी। My dear students, आज की इस क्लास में हम लोग हिंदी के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को करने वाले हैं जो आपके बिहार पैरामेडिकल 2024 के एग्जाम ऑफ पॉइंट व्यू से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगी। तो एक बार बच्चों इस सेशन को स्टार्ट करने से पहले आप सभी छात्र कंफर्मेशन दे देंगे, क्या मैं अच्छे से दिख रहा हूं, क्या मेरी वॉइस आप लोगों तक परफेक्ट तरह से पहुंच पा रही है। तो एक बार सभी छात्र वन टाइप कर देंगे। जी हाँ, एक बार वन टाइप कर देंगे ताकि मैं समझ पाऊँ कि हर एक चीज़ क्लियर है। और आज की इस सेशन को मैं स्टार्ट करूंगा। और सेशन स्टार्ट करने से पहले सर एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, यदि आप लोग इस चैनल पे नए हो एंड पहली बार हो तो इस चैनल से भी अवश्य जुड़ जाइए, ठीक है। और साथ ही साथ यदि आपको क्लास की पीडीएफ, नोट्स, हर एक वो नोटिस नोटिफिकेशन अगर आपको सबसे पहले आपके तक पहुंच जाए तो उसके लिए आप लोग सर टेलीग्राम चैनल, जी हाँ Telegram channel study with Ritesh से भी जुड़ जाना है सर, ठीक है। Study with Ritesh से भी आप लोगों को जुड़ जानी है, क्योंकि यहाँ पे आपको हर एक क्लास की नोटिस, नोटिफिकेशन, पीडीएफ सभी चीज़ें वहाँ पे प्रोवाइड होते रहती हैं। ओके, चलिए, बहुत अच्छी बात है, सभी चीज़ें क्लियर हैं। और पहला प्रश्न आप लोगों के स्क्रीन पे आ चुकी है। पहला प्रश्न है कि कान का कच्चा होना का अर्थ क्या है। जी हाँ, यहाँ पे बच्चों मुहावरे से प्रश्न अक्सर पूछा जाता है। जैसा कि मैं प्रीवियस क्लास में भी आप लोगों को इस टाइप का प्रश्न से रूबरू हुए थे, रूबरू मैं करवाया भी था आप लोगों को, तो यही प्रश्न आ चुकी है और आप लोगों को बताना है कि कान का कच्चा होना का अर्थ क्या होगा। ऑप्शन ए है कम सुनना स्थित होता है, या ऑप्शन बी है सुनी बात पर विश्वास करना, या ऑप्शन सी दूसरे की बात मानना, या ऑप्शन डी कान का कमजोर होना। चलिए सभी प्रिय विद्यार्थी बिल्कुल फास्ट आंसर करेंगे, मैं सभी का आंसर देखने का प्रयास करूंगा। चलिए सभी छात्र बताएंगे, यहाँ पे सभी छात्र बताएंगे कि इस प्यारे से प्रश्न का करेक्ट और परफेक्ट आंसर क्या होगा। हम लोग बहुत ही स्पीडली बच्चों पढ़ने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है। जो भी चीज़ें हम लोगों को पढ़नी है, ठीक है, जेन्युइन क्वेश्चंस को हम लोग देखेंगे और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को ही हम लोग देखेंगे, ठीक है। चलिए बताइए, सभी छात्र बताएंगे सर कान का कच्चा होना का अर्थ क्या होगा। तो वेल डन, यदि आप सभी छात्र ऑप्शन नंबर बी को लॉक कर रहे हो और आंसर दे रहे हो सु-, सुनी बात पर विश्वास करना, तो ये आंसर आप लोगों का सही है। या इसके बदले, इसके बदले अगर आपसे दे दिया जाएगा कि हर एक की बात मान लेना, ये भी आपका उसका अर्थ हो जाएगा कान का कच्चा होना। तो लिख लीजिएगा यहाँ पे हर एक की बात मान लेना, ये भी इसका अर्थ होगा, हर एक की बात मान लेना, मान लेना, ये भी इसका अर्थ हो जाएगा। तो दोनों के में से कोई भी आप लोग टिक आउट करोगे तो ये आपका आंसर यहाँ पे राइट होगा। ओके, तो क्लियर है। चलिए बहुत अच्छी बात है दोस्तों। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न की ओर हम लोग मूव करेंगे। चलिए तो क्वेश्चन नंबर हम लोग सेकंड पे आ चुके हैं। सेकंड नंबर क्वेश्चन क्या है my dear, कि दिए हुए शब्दों में भिन्न अर्थ वाला शब्द कौन सा है। तो यहाँ पे बच्चों सिंपल सेंटेंस की बात करूं, शब्दों की बात करूं, तो यहाँ पे आपसे जो ये भिन्न दिया गया है तो इसका मतलब आप लोग समझ जाओ यहाँ पे आपसे पर्यायवाची शब्द पूछा जा रहा है। जी हाँ, कौन सा शब्द पूछा जा रहा है, तो पर्यायवाची शब्द की बात यहाँ पे की जा रही है, यानी समानार्थी शब्द। ठीक है, समानार्थी शब्द की यहाँ पे बात की जा रही है। ओके, तो आप लोगों को करना क्या है कि यहाँ पे जो भी ऑप्शंस दिए हुए हैं, यानी दिए हुए शब्दों में भिन्न अर्थ वाला शब्द है उसको पहचाननी है। ऑप्शन ए है Atmaja, option B Nandini, option C भार्या और ऑप्शन डी कन्या। चलिए भिन्न अर्थ वाला शब्द को पहचाननी है my dear, तो बिल्कुल फास्ट यहाँ पे आप लोग बताएंगे। तो गाइज यहाँ पे मैं बात करूं, यहाँ पे मैं बात करूं, अच्छे से समझो कितना इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है। यदि आप लोग पर्यायवाची शब्द पढ़े हो तो कोई दिक्कत नहीं होगा, कोई दिक्कत नहीं होगा सर। आत्मजा, नंदिनी, कन्या, ये जो हमारा तीनों शब्द है, तीनों ऑप्शंस हैं, तो ये बच्चों पुत्री का पर्यायवाची शब्द होता है। जी हाँ, पुत्री का, पुत्री का ये पर्यायवाची शब्द होता है। लेकिन जो क्वेश्चंस दिया हुआ है यानी भिन्न अर्थ वाला शब्द पहचानना है, तो जो ये भार्या है यहाँ पे ये भिन्न अर्थ प्रकट कर रहा है, इसलिए ऑप्शन नंबर सी आपका सही हो जाएगा। यदि आप लोग भार्या की ओर मूव कर रहे थे तो ये आंसर आप लोगों का सही हो जाएगा, क्योंकि भार्या का यहाँ पे अर्थ की क्या होता है गाइज, याद रखेंगे पत्नी। जी हाँ, इसका पर्यायवाची सर किसका, तो पत्नी। तो याद है ना सर, ये दिए गए फोर ऑप्शंस में यहाँ पे जो भी है ऑप्शन नंबर सी ये अलग अर्थ को प्रकट कर रहा था। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर सी सही हो जाता है। चलिए बहुत अच्छी बात है सर। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न, अगला प्रश्न की ओर हम लोग मूव करेंगे, इसको इरेज करते हैं और नेक्स्ट प्रश्न आप लोगों के स्क्रीन पे। सर ये जो भी इंपॉर्टेंट है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं आपके बिहार पैरामेडिकल 2024 के एग्जाम ऑफ पॉइंट व्यू से। ठीक है, तो चलिए नेक्स्ट प्रश्न आ चुकी है और ये प्रश्न में स्पष्ट लिखा हुआ है कि तरणी का पर्यायवाची शब्द बताइए, सूर्य, नाम, युवती या नदी। चलिए तरणी की बात यहाँ पे की जा रही है, तो my dear students याद रखेंगे My dear students, याद रखेंगे कि तरनी का पर्यायवाची शब्द सूर्य होगा। यदि आप लोग ऑप्शन नंबर ए की ओर मूव कर रहे हो तो ये आंसर आप लोगों का सही है, करेक्ट है। लेकिन दोस्तों यहाँ पे अगर मैं पूछ दूं युवती का बताइए तो युवती का क्या क्या होगा? चलिए सभी छात्र बताएंगे, यहाँ पे सभी छात्र यहाँ पे बताएंगे। युवती की मैं बात करूं तो याद रखेंगे, याद रखेंगे सर अविवाहित, ठीक है, अविवाहित इंपॉर्टेंट है। इस टाइप का प्रश्न आपका पूछा जाता है आपके बिहार पैरामेडिकल में सर, ठीक है। पर्यायवाची शब्द, समानार्थी शब्द, विलोम शब्द, एक शब्दों के अनेक शब्द, इन सभी तमाम टॉपिकों से प्रश्न पूछा जाता है। तो सभी टॉपिक्स करवाया जाएगा, आप लोगों को टेंशन नहीं लेना है। तो याद रखना है सर, युवती की पर्यायवाची शब्द की बात करेगा तो आप लोग क्या बताओगे? तो अविवाहित, उसके बाद सर एक और यहाँ पे लिख लो किशोरी। ओके, क्लियर है गाइस, क्लियर है ना? अविवाहित या किशोरी ये पर्यायवाची शब्द हुआ युवती की। लेकिन यदि मैं दोस्तों ये आप लोगों से पूछ दूं कि आप लोग ये बता दीजिए कि जो ये नदी है इसका क्या होगा, चलिए सभी छात्र बताएंगे, सभी प्रिय विद्यार्थी बताएंगे, मैं सभी का कमेंट देखने का प्रयास करूंगा my dear. तो आप लोग बताइए कि नदी का पर्यायवाची शब्द क्या होगा, क्या कोई बच्चे जानते हैं? सरिता या तरंगिनी, सरिता या तरंगिनी, ये आपका यहाँ पे क्या हो जाएगा? तो नदी का पर्यायवाची शब्द कहलाएगा बच्चों, ठीक है। तो याद रखनी है आप लोगों को, याद रखनी है। या यहाँ पे तटनी भी आंसर आप लोग दे सकते हो। ये सभी तमाम शब्द जो है वो नदी का पर्यायवाची शब्द है। क्लियर है इन सभी चीज़ों से सर, आप लोग क्लियर होना? चलिए नोट कर लेंगे और अगली प्रश्नों की ओर हम लोग मूव करेंगे। और अगला प्रश्न भी आप लोगों के स्क्रीन पे आ चुकी है। प्रश्न क्या है अच्छे से बताओगे, अच्छे से पहले रीड करोगे। और यहाँ पे प्रश्न है कि कवि की स्त्रीलिंग क्या होगी सर? जी हाँ, तो दोस्तों यहाँ पे स्त्रीलिंग की बात की जा रही है, तो स्त्रीलिंग की परिभाषा आखिर क्या कहती है? बहुत ही साधारण इसकी परिभाषा है कि शब्द का वो रूप जिससे यह पता लगाया जा सके कि यह स्त्री जाति का बोध हो रहा है, तो वो हमारी क्या कहलाती है? तो वो हमारी स्त्रीलिंग कहलाती है। लेकिन दोस्तों यहाँ पे इसी से रिलेटेड प्रश्न आपके स्क्रीन पे आ गया है और यहाँ पे पूछा जा रहा है कि जो कवि है ये हमारा पुल्लिंग है, ठीक है, तो इसका स्त्रीलिंग क्या होगा? कवित्री, कवित्री, कवित्री या कवित्री। ये फोर ऑप्शंस दिए हुए हैं। अब यहाँ पे पहचाननी है इसका शुद्ध रूप क्या होगा। एक प्रकार का ये वर्तनी भी आप लोग बोल सकते हो सर, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे फोर है और फोर ऑप्शंस में आप लोगों को कवित्री आखिर कैसे लिखी जाती है, शुद्ध रूप भी यहाँ पे पहचानने का प्रश्न आपके बिहार पैरामेडिकल में पूछा जाता है, तो यहाँ पे ये भी काम करेगा। तो बताइए किस ऑप्शंस को आप लोग लॉक करोगे? चलिए सभी छात्र बताएंगे, यहाँ पे सभी छात्र बताएंगे किस ऑप्शंस को आप लोग सर लॉक करने वाले हैं। चलिए बिल्कुल फास्ट, बिल्कुल फास्ट यहाँ पे करेंगे sir. Well done, well done दोस्तों। यदि आप सभी छात्र कवित्री यानी ऑप्शन नंबर सी को आप लोग लॉक कर दिए हो, ये आंसर आप लोगों का सही है। कवि का स्त्रीलिंग कवित्री होगा। ओके, चलिए बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात है सर। इरेज करते हैं और अगले प्रश्नों की ओर हम लोग मूव करते हैं। और अगला प्रश्न देखिए, अभी जस्ट मैंने शुद्ध वर्तनी की बात की थी, इससे प्रश्न पूछा जाता है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट इस टाइप का क्वेश्चन रहेगा सर आपके बिहार पीएम पीएमएम 2024 के एग्जाम में। ओके, तो आप लोगों को बतानी है कि शुद्ध वर्तनी का चयन करना है। तो बच्चों यदि उच्चारण शुद्ध होगा तो वर्तनी भी आपकी शुद्ध होगी, और यदि उच्चारण अशुद्ध होगा तो वर्तनी भी आपकी अशुद्ध होगी। यह पहचानने का ट्रिक है। तो बताओ सर, सभी छात्र बताएंगे यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा। क्या बात है दोस्तों, चलिए बहुत अच्छी बात है। यदि दोस्तों ऑप्शन नंबर आप लोग सी को लॉक कर दिए हो, यानी ऑप्शन नंबर सी इस प्यारे से प्रश्न का करेक्ट आंसर हो जाएगा सर। ये आपका शुद्ध रूप है, बाकी जो भी ऑप्शंस हैं ये आपका गलत है। याद रखना है, याद रखना है कि जो अस्पृश्यता का शुद्ध रूप है वो ऐसे लिखाएगी शुद्ध वर्तनी, ठीक है। चलिए बहुत अच्छी बात है। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न की ओर हम लोग मूव करते हैं और अगला प्रश्न भी आप लोगों के स्क्रीन पे आ चुकी है। प्रश्न सिंपल सा है, प्रश्न सिंपल सा है सर। प्रश्न क्या है कि कालिंदी का पर्यायवाची शब्द क्या है सर? पर्यायवाची शब्द से अक्सर प्रश्न पूछे जाते हैं, ठीक है। तो बताइए, सरस्वती, लक्ष्मी, गंगा या यमुना। चलिए सभी प्रिय विद्यार्थी बताएंगे, यहाँ पे कालिंदी की बात की जा रही है। चलिए कालिंदी की बात यहाँ पे की जा रही है दोस्तों, तो आप लोगों को बतानी है क्या होगा। चलिए बिल्कुल फास्ट, बिल्कुल फास्ट यहाँ पे आंसर करेंगे तो बहुत अच्छी बात है दोस्तों, बहुत ही अच्छी बात है। यदि आप लोग कालिंदी का समानार्थी शब्द का आंसर दे रहे हो यमुना, ऑप्शन नंबर डी यदि आंसर दे रहे हो तो ये आंसर आप लोगों का सही है। कालिंदी का पर्यायवाची शब्द यमुना होगा। ओके, लेकिन यहाँ पे दोस्तों सरस्वती की भी बात की गई है, सरस्वती की भी बात की गई है, तो गिरा, गिरा, बताइए, चलिए सभी छात्र बताएंगे सर। एक मैंने लिख दिया, फिर बताइए सेकंड क्या होगा? तो शारदा। फिर बताओ बच्चों थर्ड क्या होगा? थर्ड क्या होगा बताइए, सभी छात्र बताएंगे। तो वीणा पानी, वीणा पानी, ये आपका क्या हुआ सर? तो ये आपका सरस्वती का पर्यायवाची शब्द है, समानार्थी शब्द है, तो याद रखना है सर, वीणा पानी, ठीक है। अब यहाँ पे लक्ष्मी की भी बात हुई है तो इनको हम लोग क्यों छोड़ें, है ना। चलिए बताइए लक्ष्मी का क्या होगा? लक्ष्मी का क्या होगा बच्चों? तो याद रखोगे कमला। सेकंड, सेकंड क्या होगा? तो महालक्ष्मी, ठीक है। ये आपका किसका है? तो ये आपका यहाँ पे लक्ष्मी का पर्यायवाची शब्द मैं आपके स्क्रीन पे लिख रहा हूँ। और उसके बाद आपका रमाश्री, ठीक है। बहुत ही इंपॉर्टेंट ये सभी प्रश्न है बच्चों, तो आप लोग अच्छे से नोट डाउन इसको करेंगे। अब गंगा की बात हुई है तो जान जाइए गंगा को क्या कहते हैं, गंगा को क्या कहेंगे, इसकी पर्यायवाची शब्द क्या होगी दोस्तों? बिल्कुल फास्ट बताइए, बिल्कुल फास्ट बताइए। चलिए बहुत अच्छी बात है। तो यदि आप लोग भागीरथी, दूसरा, हाँ भागीरथी एंड दूसरा पर्यायवाची शब्द गंगा का बताइए, तो यदि आप लोग देव नदी, देव नदी इसका पर्यायवाची शब्द पे टिक आउट करोगे, आंसर दे रहे हो तो ये आपका आंसर सही है। ओके चलिए बहुत अच्छी बात है। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न बच्चों यहाँ पे पर्यायवाची शब्द से प्रश्न जो भी है अच्छे से उसको नोट डाउन करेंगे और जितना हो सके प्रैक्टिस करोगे आप लोग, ठीक है। पर्यायवाची शब्द को लेकर मैं एक पीडीएफ आप लोगों को प्रोवाइड करूंगा, ठीक है। पीडीएफ एक प्रोवाइड करूंगा जिसमें आपको लिस्ट रहेगी पर्यायवाची शब्द की, यानी किसका क्या होगा पर्यायवाची शब्द, ठीक है, जो आप लोग उसको रिवीजन करते रहेंगे, इंपॉर्टेंट्स है, ठीक है। चलिए अब इसको इरेज हम लोग करते हैं और नेक्स्ट प्रश्नों की ओर हम लोग मूव करेंगे। और नेक्स्ट प्रश्न भी आपके स्क्रीन पे आ चुकी है, उन्मूलन का विलोम क्या होगा। तो देखिए यहाँ पे बच्चों उल्टा शब्द, विलोम शब्द, ठीक है, प्रश्न अक्सर पूछा जाता है। जैसा कि मैंने अभी जस्ट आप लोगों को बताया कि विलोम शब्द पर्यायवाची शब्द से प्रश्न पूछे जाते हैं। तो यहाँ पे देखिए विलोम शब्द की अब बात की गई है, तो अब आप लोगों को बतानी है, अब आप लोगों को बतानी है कि क्या होगा। जी हाँ चलिए उन्मूलन की बात यहाँ पे की जा रही है, तो उन्मूलन का अर्थ ही होता है बच्चों जड़ से उखाड़ना। जी हाँ, इसका अर्थ की अगर मैं बात करूं तो जड़ से उखाड़ना उन्मूलन का अर्थ होता है। अब आप लोग पहचान के बता दो ये आपका क्या हुआ, तो अर्थ हुआ। ठीक है, काफी ऐसे भी शब्द आपको स्क्रीन पे आ जाएंगे, थोड़ा सा आप लोगों का माइंड भी डाइवर्ट होगा सर, जी हाँ, कि आखिर इसका क्या होगा विलोम शब्द, तो इसीलिए इसका अर्थ भी जानना आपके लिए जरूरी है। ठीक है, तो उन्मूलन का अर्थ ही होता है जड़ से उखाड़ना। ठीक है, चलिए बताइए अब इसका क्या होगा बच्चों, इसका क्या होगा विलोम शब्द, तो उखाड़ना अर्थात यहाँ पे क्या होगा, तो रोपण होगा। जब उखाड़ेंगे तो रोपेंगे ही ना, तो ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा, रोपण। ठीक है, रोपण हो जाएगा। ठीक है, चलिए बहुत अच्छी बात है। लेकिन दोस्तों यहाँ पे उत्थान की भी बात की गई है ना, तो उत्थान का बताइए तो क्या होगा विलोम शब्द। जी हाँ, उत्थान का बताइए तो पतन होगा, पतन। ठीक है, उत्कर्ष की बात यहाँ पे की गई है, तो बताइए इसका क्या होगा, उत्कर्ष का विलोम शब्द क्या होगा। चलिए, तो अपकर्ष याद रखेंगे, अपकर्ष। ओके, क्लियर है। उसके बाद अवनति की बात यहाँ पे की जा रही है, तो अवनति का क्या होगा, अवनति का क्या होगा बच्चों बताओ तो, अवनति का विलोम शब्द क्या होगा, तो उन्नति होगा, उन्नति। क्लियर है, किन्हीं को कोई डाउट तो नहीं है बच्चों। चलिए बहुत अच्छी बात है, चीज़ों को नोट करते हुए अब हम लोग अगले प्रश्नों की ओर मूव करेंगे और अगला प्रश्न भी आप लोगों के स्क्रीन पे आ चुकी है। प्रश्न क्या है कि पवन का संधि विच्छेद क्या होगा। जैसा कि मैंने बता रखा था आप लोगों को कि यहाँ पर संधि विच्छेद से प्रश्न पूछा जाता है, तो देखिए यही प्रश्न आ गई है, पवन का संधि विच्छेद पूछा जा रहा है सर। जी हाँ, चलिए बताइए, सभी छात्र बताएंगे, सभी छात्र बताएंगे तो बहुत अच्छी बात है दोस्तों। यदि आप लोग यदि आप लोग यहाँ पे आंसर दे रहे हो प जोर अवन नहीं होगा, प जोर वन नहीं होगा, प जोर अन ये भी नहीं होगा। यदि आप लोग ऑप्शन नंबर सी की ओर मूव कर रहे हो और पो जोर अन आंसर दे रहे हो, ये आंसर आप लोगों का सही है, पवन का संधि विच्छेद यही होगा। ठीक है, चलिए बहुत अच्छी बात है सर, बहुत ही अच्छी बात है। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न स्क्रीन पे, अगली प्रश्न की ओर हम लोग मूव कर चुके हैं और ये भी प्रश्न आपके स्क्रीन पे आ चुकी है और यहाँ पे आंसर बतानी है कि इंद्रियों को जीतने वाले के लिए एक शब्द क्या है। चलिए इन सभी तमाम प्रश्नों से रूबरू हो चुके हो सर, बस क्वेश्चंस चेंज हैं, शब्द चेंज हैं, लेकिन प्रश्न वही है, इंपॉर्टेंट है, है ना। चलिए बताइए, इंद्रियों को जीतने वाले के लिए एक शब्द आखिर है क्या? ऑप्शन ए है दूरदर्शी, ऑप्शन बी दत्तचित, ऑप्शन सी कुशाग्र बुद्धि और ऑप्शन डी जितेंद्रिय। चलिए सभी प्रिय विद्यार्थी इस प्यारे से प्रश्न का करेक्ट आंसर बताएंगे। क्या बात है। चलिए सभी छात्र बताइए यहाँ पे बिल्कुल फास्ट कि इंद्रियों को जो जीत ले उसको क्या कहेंगे सर, उसको क्या कहेंगे? तो well done, option D correct हो जाएगा सर। जितेंद्रिय उसको कहा जाता है, जितेंद्रिय उसको कहा जाता है, याद रखेंगे। ओके, बहुत अच्छी बात है। लेकिन दोस्तों यहाँ पे प्रश्नों पे फोकस तो हम लोगों ने कर लिया, उसका आंसर भी देख लिया, लेकिन यहाँ पे एक प्रश्न है दूरदर्शी। अगर इसका मैं पूछ दूं किसका ये एक शब्द है, किसका यह एक शब्द है, तो यदि इस प्रश्न को सर क्रॉस कर दिया जाएगा, काट दिया जाएगा और इसके बदले में अगर लिख दिया जाएगा, यहाँ पे आप लोग अच्छे से समझोगे सोचने वाले को क्या कहेंगे। जी हाँ, यहाँ पे अगर लिख दिया जाएगा दूर तक की बात सोचने वाले को क्या कहेंगे, बात सोचने वाले को क्या कहा जाएगा। चलिए बात सोचने वाले को क्या कहेंगे, तो याद रखेंगे दूरदर्शी कहेंगे। क्लियर है। अब अगला यहाँ पे जो ऑप्शन है इसको भी हम लोग जान जाते हैं। ये किसका एक शब्द है सर? दत्तचित है ना, दत्तचित की बात यहाँ पे की जा रही है। चलिए सभी छात्र बताएंगे, सभी छात्र बताएंगे सर। जी हाँ, तो याद रखेंगे एकाग्र मन वाला, जी हाँ, उसको हम लोग एक शब्द में क्या कहेंगे, तो दत्तचित कहेंगे। जी हाँ, काफी ऐसे स्टूडेंट हैं इस सेशन में, इस क्लास में, जो कि एकाग्र बुद्धि से पढ़ रहे हैं, पढ़ रहे हैं ना सर। जी हाँ, किसी से कुछ लेना देना उनका नहीं होगा, बस फोकस ऑन द स्टडी, है ना। ऐसे भी काफी स्टूडेंट हैं तो उनका जो एक शब्द में कहेंगे, अनेक शब्दों का जो एक शब्द में उसका अर्थ होगा वो दत्तचित कहेंगे। ठीक है, तो लिख लीजिएगा एकाग्र मन वाला। ओके, एकाग्र मन वाला या कार्य में रमा हुआ। ठीक है, देखिए अभी जस्ट मैंने बताया और यही चीज यहाँ है कि कार्य में रमा हुआ, ये हमारा क्या होगा, तो ये हमारा दत्तचित है। ठीक है, चलिए उसके बाद यहाँ पे एक और यहाँ पे ऑप्शंस आ रही हैं, इसके बारे में भी हम लोग जान लेते हैं। अगर कुशाग्र बुद्धि की बात यहाँ पे की गई है ना, कुशाग्र बुद्धि की बात की गई तो जिसकी बुद्धि बहुत तेज हो उसको एक शब्द में कुशाग्र बुद्धि कहेंगे सर, जिसकी बुद्धि बहुत तेज हो। ठीक है, जिसकी, जिसकी बुद्धि बहुत तेज हो बहुत तेज हो, उसको एक शब्द में क्या कहेंगे? तो कुशाग्र बुद्धि कहेंगे। क्लियर है? किन्हीं को कोई डाउट नहीं है डियर? चलिए स्क्रीन पे सभी चीज आपको क्लियर शो हो रही हैं, तो इस टाइप का भी प्रश्न आपको देखने को मिल सकता है, तो इसलिए सभी चीजों पे आप लोग फोकस करेंगे और सिर्फ यही याद आप लोगों को नहीं रखना है कि इंद्रियों को जीतने वाले के लिए एक शब्द में क्या कहेंगे, ठीक है। ये तो याद रख लिए कि जितेंद्रिय कहेंगे, लेकिन इन सभी को भी याद रखना होगा आप लोगों को। ओके, चलिए नेक्स्ट इरेज करते हैं और नेक्स्ट प्रश्नों की ओर हम लोग बढ़ेंगे। और नेक्स्ट प्रश्न भी स्टूडेंट्स आपकी स्क्रीन पे आ चुकी है और इसमें आपसे पूछी क्या जा रही है कि कपटी मित्र के लिए सही मुहावरा क्या होगा। अब देखिए मुहावरा, चलिए बताइए। ऑप्शन ए है दांत काटी रोटी, ऑप्शन बी आस्तीन का सांप, ऑप्शन सी अकल की दुम और ऑप्शन डी अवनुष का कुंडा। चलिए बताइए कपटी मित्र के लिए सही मुहावरा क्या होगा सर? बिल्कुल फास्ट यहाँ पे करेंगे सर। एक सॉन्ग भी आप सभी के बीच सुनाया जाएगा, बहुत ही फेमस सॉन्ग, ठीक है। चलिए तो पहले प्रश्नों पे हम लोग आते हैं, फिर हर एक चीज़ हम लोग करेंगे और बताएंगे सर क्या होगा। बताइए, बिल्कुल फास्ट यहाँ पे बतानी है, बिल्कुल फास्ट यहाँ पे बतानी है सर क्या होगा। क्या बात है, वेल डन। कपटी मित्र के लिए सही मुहावरा होगा बच्चों आस्तीन का सांप। जी हाँ, ऐसा तो आप लोगों का कोई दोस्त तो नहीं है ना सर कि कपटी मित्र के नाम से वो जाना जाता हो, ऐसा तो नहीं है ना कोई कि है? <laughs> बताइए, कोई तो नहीं है ना, मे भी नहीं होना चाहिए। चलिए तो याद रखेंगे सर आस्तीन का सांप उसका मुहावरा होगा, सही मुहावरा होगा, ठीक है, याद रखेंगे। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट प्रश्न आ चुकी है। प्रश्न क्या है कि निम्नलिखित में से कौन एक काल का भी अर्थ देता है। अब देखिए यहाँ पे काल का अर्थ देने वाला दिए गए फोर ऑप्शंस में कौन ऑप्शन सही है आपको पहचाननी है। चलिए एक है जो काल का भी अर्थ देता है। चलिए बिल्कुल फास्ट, बिल्कुल फास्ट यहाँ पे बताएंगे सर। कर्ज, कर्ज की मैं बात करूं तो कर्ज क्या है, चलिए बताइए कर्ज क्या है? तो ये ऋण है, ऋण है ना सर। कर्ज, कर्ज ये आपकी क्या है? तो ये आपकी ऋण है, उधार है, है, है ना। चलिए उसके बाद यहाँ पे अम्बुज की बात यहाँ पे की जा रही है, तो इसका अर्थ क्या होगा बताइए, इसका अर्थ क्या होगा? अम्बुज का अर्थ क्या होगा? तो कमल, उसके बाद यहाँ पे ब्रह्मा हो जाएगा, ठीक है। तो ये सभी अंबुज का यहाँ पे अर्थ देता है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे पूछा क्या जा रहा है, जो दिए गए फोर ऑप्शंस में कोई एक ऐसा ऑप्शंस है, सही होगा वो ऑप्शंस जो कि काल का भी अर्थ देता है। तो इस चीज से भली भांति परिचित हो आप लोग कि यमराज होगा सर। यमराज को ही न सर काल कहा जाता है, कहा जाता है ना। तो ऑप्शन नंबर बी यदि आप लोग आंसर दे रहे हो तो ये आंसर आप लोगों का सही है, करेक्ट है। ओके, चलिए बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात है सर। नेक्स्ट, नेक्स्ट प्रश्न की ओर हम लोग बढ़ते हैं। और नेक्स्ट प्रश्न क्या है, नेक्स्ट प्रश्न क्या है कि जिसे बुलाया ना गया हो के लिए एकल शब्द क्या है। जिसे बुलाया ना गया हो एक शब्द में उसे क्या कहेंगे? चलिए, अनाहुत, अतिथि, अनियमित या अनिर्णित। चलिए सभी छात्र बताएंगे यहाँ पे जिसे बुलाया ना गया हो के लिए एकल शब्द क्या है। जी हाँ, यानी जिस स्थान पे, जिस घर में किसी को ना बुलाया गया हो, अगर वो चला जाए तो उसको एक शब्द में क्या कहेंगे? जी हाँ, कुल फास्ट यहाँ पे आंसर देंगे सभी छात्र। क्या बात है, वेल डन। अनाहुत आपका सही हो जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर ए दिए गए क्वेश्चंस का सही आंसर हो जाता है। ठीक है, वेल डन। नेक्स्ट प्रश्न, नेक्स्ट प्रश्न आपके स्क्रीन पे गाइज आ चुकी है। अब आप लोगों को बताना है यहाँ पे क्या होगा इसका करेक्ट आंसर। ठीक है, चलिए प्रश्न है, प्रश्न क्या है कि उत्तम का विलोम क्या होगा। चलिए उल्टा शब्द है ना, पूछा जा रहा है ना, तो बताइए विलोम शब्द। ऑप्शन ए है अधम, ऑप्शन बी मीठा, ऑप्शन सी श्रेष्ठ और ऑप्शन डी अधर्मी। चलिए सभी छात्र बताएंगे उत्तम का विलोम क्या होगा। फोर ऑप्शंस में ही आप लोगों को ढूंढना है सर, एक्स्ट्रा माइंड आप लोग नहीं लगाएंगे, एक्स्ट्रा दिमाग इधर उधर खर्च करने की आवश्यकता नहीं है। उत्तम का विलोम शब्द आपको पूछा जा रहा है और ऑप्शंस फोर दे दिया गया है। अब आप लोगों को पहचानना है तो my dear start लगेंगे कि उत्तम का अधम हो जाएगा, क्योंकि अधम का अर्थ ही होता है नीच, है नीच। ठीक है, तो यहाँ पे आप लोगों को कंफ्यूज ना हो इसलिए मैं इसका अर्थ यहाँ पे लिख दिया सर। ठीक है, तो इसीलिए याद रखेंगे कि उत्तम का अगर विलोम आपसे पूछे तो अधम देंगे, यदि अधम के बदले में नीच रहता तो नीच पे टिक आउट करते। ठीक है, तो लेकिन यहाँ पे अधम दिया है इसलिए ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चंस का करेक्ट और परफेक्ट आंसर हो जाता है। ठीक है, चलिए सभी छात्र बताइए मीठा, मीठा की बात यहाँ पे की जा रही है, इसका क्या होगा विलोम शब्द? तो याद रखेंगे कड़वा। ओके, श्रेष्ठ, उसके बाद फिर श्रेष्ठ की बात यहाँ पे की जा रही है, तो श्रेष्ठ का क्या होगा बच्चों, श्रेष्ठ का क्या होगा? चलिए बिल्कुल फास्ट यहाँ पे बताएंगे। चलिए बहुत अच्छी बात है, यदि आप लोग तुच्छ या निम्न आंसर दे रहे हो तो ये आंसर आप लोगों का सही है, ठीक है, इसका विलोम शब्द यही हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पे अधर्मी की बात की जा रही है तो याद रखेंगे धर्मी हो जाएगा, ठीक है, धर्मी या धर्मनिष्ठ इसका विलोम शब्द होगा डियर। ओके, क्लियर है, क्लियर है ना बच्चों? चलिए बहुत अच्छी बात है। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न स्क्रीन पे आ चुकी है। प्रश्न क्या है कि इलायची बांटना मुहावरे का अर्थ क्या होगा? आज देख सकते हैं मुहावरे से, पर्यायवाची से, विलोम से, ठीक है, काफी इससे रिलेटेड प्रश्न है। तो इससे रिलेटेड प्रश्न करवाने का बच्चों जो रीजन है वो क्या है कि आप लोग इस टाइप के प्रश्नों से रूबरू हो, जाने कि हाँ मुझे ये भी पढ़ना है, क्योंकि हिंदी के सेक्शन से बच्चों कुछ ज़्यादा टफ आपका क्वेश्चंस नहीं पूछा जाता है, ठीक है। तो अगर आप लोग इस टाइप के प्रश्नों पे फोकस कर लेते हैं, जो भी है समास संधि, तो आपका इजीली हिंदी के सेक्शन आपका कंप्लीट हो जाएगा। तो टेंशन नहीं लेना है, हर एक चीज़ करवाया जाएगा आप लोगों को, ठीक है। तो बताइए पहले इलायची बांटना मुहावरे का अर्थ क्या होगा? किसी की मर्यादा भंग करना, ऑप्शन बी दावत देना, ऑप्शन सी अफवाह फैलाना, या ऑप्शन डी आवश्यकता से अधिक देना। चलिए बिल्कुल फास्ट, बिल्कुल फास्ट यहाँ पे सभी प्रिय विद्यार्थी बताएंगे मुझे, बिल्कुल फास्ट सभी प्रिय विद्यार्थी मुझे बताएंगे कि क्या होगा। चलिए चलिए क्या बात है दोस्तों, याद रखेंगे, याद रखेंगे यदि आप लोग दावत देना यानी ऑप्शन नंबर, यानी ऑप्शन नंबर आप लोग बी को लॉक किए हो, दावत देना आंसर दे रहे हो, तो ये आंसर आप लोगों का सही है। लेकिन दोस्तों यदि आप लोगों से मैं पूछ दूं, आप लोग ये बता दो कि इज्जत बिगाड़ना, जी हाँ इज्जत बिगाड़ना, बिगाड़ना का क्या होगा यहाँ पे मुहावरा, क्या कोई बच्चे मुझे बताएंगे? तो my dear याद रखना इस मुहावरे का जो अर्थ होगा वो अर्थ आपका ये होगा, जी हाँ, यानी किसी की मर्यादा भंग करना, ठीक है। तो याद रखेंगे इस टाइप के मुहावरे से प्रश्न अक्सर देखने को मिलते हैं। ओके चलिए बहुत अच्छी बात है। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न की ओर हम लोग बढ़ते हैं और अगला प्रश्न भी आप लोगों के स्क्रीन पे आ चुकी है। प्रश्न क्या है कि निम्नलिखित में से शुद्ध वर्तनी को चुनिए। ऑप्शन ए है संग्रहित, ऑप्शन बी गृहिणी, ऑप्शन सी अधीन और ऑप्शन डी कुमुदिनी। तो my dear students, तो जो वर्तनी का जो शुद्ध रूप होता है ना बच्चों, तो उसका जब भी आप लोग उच्चारण करोगे ना तो अंदर से कुछ अलग ही उसका जो भी है निकलेगा कि हाँ, ऐसा लगेगा कि आपका ये जो शब्द लिखा हुआ है ये सही है या गलत है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे शुद्ध पहले पहचान जाओ, तो संग्रहित ऐसा लग रहा है कि ये गलत है, गलत है तो गलत है। ऑप्शन बी देखते हैं, गृहणी, गृहणी नहीं होता है बच्चों, गृहिणी होता है, ये भी आपका गलत है। उसके बाद ऑप्शन डी है कुमुदिनी, ये भी गलत है क्योंकि इसका जो शुद्ध रूप होगा ये इस प्रकार नहीं लिखा जाएगा। मैं बता रहा हूँ कैसे लिखा जाएगा, लेकिन बच्चों जो क्वेश्चंस दिया हुआ है ये आपका सही हो जाएगा। यदि आप लोग ऑप्शन नंबर सी की ओर मूव कर रहे थे और अधीन आंसर दे रहे थे तो ये आंसर आप लोगों का सही है। ओके, तो अधीन का ये शुद्ध वर्तनी है, शुद्ध रूप है। लेकिन यहाँ पे देखिए, अब जान जाओ कि ये कैसे लिखा जाएगा, इसका जो शुद्ध रूप है वो किस प्रकार होगा। तो दोस्तों संग्रहित ऐसे लिखा जाता है, संग्रहित, ये आपका शुद्ध रूप हुआ, ठीक है। गृहिणी की मैं बात करूं तो इसका भी शुद्ध रूप आप लोग जान जाओ तो गृहिणी होता है सर, गृहिणी, ये आपका शुद्ध रूप है, ठीक है। और उसके बाद कुमुदिनी की मैं बात करूं तो इसका भी आप लोग शुद्ध रूप जान जाओ तो ये बच्चों यहाँ पे देखिए कुमुदिनी होता है, ठीक है, कुमुदिनी। तो ये आपका शुद्ध रूप है। शुद्ध रूप कैसे लिखा जाएगा आप लोग पहचान जाओ, जो भी ऑप्शंस दिए गए थे ये अशुद्ध का था, ठीक है। लेकिन जो भी क्वेश्चंस था कि शुद्ध वर्तनी पहचानिए तो ऑप्शन नंबर सी सही हो जाता है। ओके, तो बच्चों यही रहा आज की सेशन का क्वेश्चंस। आप लोग इन सभी तमाम क्वेश्चनों से रूबरू हुए, देखें कि यहाँ किस टाइप का प्रश्न पूछा जाता है, किस किस टॉपिक से प्रश्न पूछा जाता है। और जो हिंदी का सेक्शन होता है बच्चों, कुछ टफ क्वेश्चंस नहीं उसमें रहता है, तो आप लोगों को टेंशन नहीं लेना है। हिंदी का आपको इजीली पंद्रह क्वेश्चन जो पूछा जाता है वो करवा दिया जाएगा। तो, तो I hope आज की जो ये सेशन थी आप लोगों को बहुत ज़्यादा अच्छी लगी होगी। तो यदि अच्छी लगी होगी तो आप लोग अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा और हम लोगों की मुलाकात होगी नेक्स्ट सेशन में। लेकिन बच्चों एक प्यारा सा सॉन्ग मैं सुनाना चाहूँगा, जैसा कि मैंने क्लास में ही बता रखा था कि आप लोगों के बीच एक प्रस्तुत करूँगा सॉन्ग क्लास के एंड में। तो सॉन्ग कौन सा है? एक प्यार का नगमा है, मौजों की रवानी है, एक प्यार का नगमा है, मौजों की रवानी है, जिंदगी कुछ भी नहीं, तेरी मेरी कहानी है, एक प्यार का नगमा है। चले गाइज, I hope आज के सेशन आप लोगों को बहुत ज़्यादा अच्छी लगी। फिर हम लोगों की मुलाकात होगी नेक्स्ट सेशन में नेक्स्ट क्वेश्चनों के साथ। तब तक के लिए वंदे मातरम।